हरे कृष्णा, आज की इस सुंदर कहानी में आपका स्वागत है। छह साल का एक बालक सरवनन अपनी चार साल की बहन सुमति के साथ बाजार में घूम रहा था। उसकी बहन एक खिलौने की दुकान के दरवाजे पर खड़े खिलौनों की तरफ बड़ी उम्मीद से देख रही थी। सरवनन ने पूछा, तुम्हें खिलौना चाहिए? कौन सा वाला चाहिए? उसने दुकान के मालिक से एक बड़े आदमी की तरह पूछा, ये कितने का है? मालिक ने हंसते हुए कहा, आपके पास कितने हैं? सरवनन ने जेब से समुद्री सीप निकाले और दे दिए। सर, इतने काफी हैं क्या? दुकानदार ने कहा, पर्याप्त है। लड़का खुशी से अपनी बहन को खिलौना दिलाकर चल पड़ा। दुकान के कर्मचारी ने मालिक से पूछा, सर, आपने बेकार सीप के बदले में इतना महंगा खिलौना दे दिया। दुकानदार बोला, उस लड़के के लिए सीप मूल्यवान थे और अपनी बहन की इच्छा भी। अगर मैं पैसे मांगता तो वो उदास हो जाता, उसकी मानसिकता पर असर पड़ता। सीप लेने से उसको विश्वास हुआ कि वो अपनी बहन के लिए कुछ कर सकता है। बड़े होकर अच्छी नीयत रखेगा, प्यार बढ़ेगा और जिम्मेदार बनेगा। भगवान भी इसी तरह हमसे थोड़े से प्रेम के बदले में इतना कुछ देते हैं। घर, पैसा, संपत्ति, परिवार। भगवान हमारी हर जरूरत जानते हैं और बस हमसे थोड़ा सा प्रेम और आस्था की उम्मीद रखते हैं। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।